देश भर में कोरोना की दूसरी लहर प्रचंड होती जा रही है। बीते 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के एक लाख अस्सी हजार से ज्यादा मामले सामने आए हैं। साथ ही साथ उत्तर प्रदेश ने भी कोरोना मामलों के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए हैं। बता दें कि बीते 24 घंटों में प्रदेश में 18,000 से ज्यादा मामले सामने आए हैं। उत्तर प्रदेश में कई जगहों पर अधिकांश नाइट कर्फ्यू भी लगाया गया है। बात करें UP की राजधानी लखनऊ की, तो वहां भी कोरोना के 5,000 से ज्यादा मामले सामने आए हैं। UP में कोरोना के प्रकोप ने किसी को नहीं छोड़ा। बता दें कि UP के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के मुख्य नेता अखिलेश यादव कोरोना पॉजिटिव पाए गए हैं। इसकी जानकारी उन्होंने खुद ट्वीट कर सुबह दी, जिसमें उन्होंने लिखा, अभी अभी मेरी कोरोना टेस्ट की रिपोर्ट पॉजिटिव आई है। मैंने अपने आप को सबसे अलग कर लिया है और घर पर ही उपचार शुरू हो गया है। पिछले कुछ दिनों में जो लोग मेरे संपर्क में आए हैं उन सबसे विनम्र आग्रह है कि वो जांच करा लें। उन सभी से कुछ दिनों तक आइसोलेशन में रहने की विनती भी है। गौरतलब है कि अखिलेश यादव हाल ही में हरिद्वार में आयोजित हो रहे कुंभ में साधु संतों से मिलने गए थे। जानकारी के मुताबिक अखिलेश यादव ने अखाड़ा परिषद अध्यक्ष महंत नरेंद्र गिरी महाराज से मुलाकात भी की थी। आपको बता दें कि अखाड़ा परिषद अध्यक्ष भी कोरोना पॉजिटिव पाए गए थे और उसके दो दिन बाद ही अखिलेश यादव भी कोरोना की चपेट में आए। UP के हालात देखते हुए इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी UP सरकार को संपूर्ण लॉकडाउन पर चर्चा करने के निर्देश दिए हैं। हमारी आज की वीडियो में बस इतना ही। ऐसी ताज़ा तमाम updates और खबरों के लिए जुड़े रहे Punjab Kesari के साथ।